नमस्कार दोस्तों, JASSI TECH में आप सबका हार्दिक स्वागत है। वीकेंड पर सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा जो डिमांड में वीडियो होता है वो होता है NIFTY MIDCAP का। और आज मुझे लगता है कि इस वीडियो को बनाने में मैं थोड़ा लेट जरूर हो गया हूं, क्योंकि फ्राइडे इवनिंग को ही लोग वेट करने लग जाते हैं और फ्राइडे इवनिंग से ही मुझे मैसेजेस पर, व्हाट्सएप पर मैसेजेस आ रहे हैं कि भाई MIDCAP NIFTY का क्या होने वाला है। मुझे नहीं पता कि MIDCapnifty में इतनी ज्यादा इंटरेस्ट है लोगों का और ऐसा क्यों है। या तो दो कारण हो सकते हैं, या तो इसका 50 का लॉट है, 50 का लॉट है, तो अगर let's say एक लॉट में भी लेता है, 10 रुपए ऊपर चला गया तो 500 बन गए, 10 रुपए नीचे चला गया तो 500 चले गए। खैर ये बात मेरे एक मित्र ने भी मुझे बताई कि इस कारण MIDCapnifty में आजकल इंटरेस्ट बना हुआ है। और बाकी MIDCapnifty में apart from expiry day, expiry day पे यहां पर भी प्रॉब्लम रहती है, अदरवाइज हर रोज कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत मूवमेंट ये देता है, थोड़ा बहुत मूवमेंट तो हर रोज ये देता ही है। तो यहाँ पे फंसने के चांसेस अभी तक तो कम ही नजर आए हैं। दोस्तों 14 अक्टूबर को एक्सपायरी है, यानी सोमवार को एक्सपायरी है ऑफकोर्स, और इस पर तो चर्चा करेंगे ही करेंगे। और ये भी बता देता हूं मैं कि 20 नवंबर के बाद, उसके बाद जो NIFTY MIDCAP होगा इसकी मंथली एक्सपायरीज पे आ जाएगी कहानी। उसके बाद तब हम ये नहीं कहेंगे कि हर वीक इसकी एक्सपायरी होगी। अच्छा है, ये बहुत अच्छा है, मुझे लगता है रिटेल जो है उसके लिए तो बहुत ही अच्छा काम किया है। हालांकि मैं कई बार सेबी की कुछ चीजों से थोड़ा सा मेरा मत भिन्न रह सकता है, मेरा ओपिनियन भिन्न रह सकता है, ओपिनियन डिफर कर सकता है, करना भी चाहिए। देखिए डेमोक्रेसी है तो यहाँ पर ऐसा हो जाता है। बट इस बार I am happy कि उन्होंने ऐसा डिसीजन लिया और ये डिसीजन वाकई में ही रिटेल के फेवर में है। ठीक है जी, चलिए अब बात कर लेते हैं NIFTY MIDCAP पर। लेकिन उससे पहले आपको ये भी बता दूं कि संडे को 13 तारीख को, संडे को 13 अक्टूबर 2024 को हम लोग सुबह 10 बजे से लेकर लगभग साढ़े ग्यारह, ग्यारह, साढ़े ग्यारह सब तक एक वेबिनार कर रहे हैं। वेबिनार में क्या होगा, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस, एमास, डेमास, इस पर होगी बातचीत। उसको किस तरह, वो है क्या, किस तरह से उसको यूज किया जाता है, मार्केट में उसको किस तरह से यूज किया जा सकता है, options trading में उसको किस तरह से यूज किया जा सकता है, इस सब पर करूंगा उसमें चर्चा। तो अगर आप उसमें भाग लेना चाहते हैं, पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, तो आप भी भाग ले सकते हैं। नाइन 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 ट्रिपल नाइन, नौ सौ निन्यानवे रुपए उसका फीस रखा गया, जो कि आप फोन पे, पेटीएम, जीपे से पेमेंट करके ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपको जो फोन पे, पेटीएम, जीपे का नंबर है वो आपको दे रखा है, स्क्रीन के ऊपर आ रहा होगा। चलिए शुरुआत करते हैं अपने कार्यक्रम की, NIFTY MIDCAP की। सबसे पहले तो nifty mid cap select पे बारह नौ सौ अस्सी, ट्वेल्व 980 पर हुई है क्लोजिंग, 12980 पर क्लोजिंग हुई है फ्राइडे को। अब कुछ लोगों ने मेरे से कहा है साहब हम तो चार्ट ही नहीं लगा पाते, चार्ट कैसे लगेगा? आइए देखिए सर्च बार पे आपको क्या लिखना है। आपने निफ्टी लिखा स्पेस मिड, निफ्टी मिड लिखेंगे तो उसके बाद बहुत सारे NIFTY MIDCAP के आपको दिखेंगे यहाँ पे ऑप्शंस, बट आपको क्या करना है, nifty mid cap select, nifty mid cap select index को ही क्लिक करना है, तो आपको NIFTY MIDCAP का चार्ट जाएगा, आ, लग जाएगा आपके ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम पर। अब हमने क्या बातचीत की थी, हमने बातचीत, अगर मैं फ्राइडे की ही बात करूं तो हमने बात की थी 12,947 के ऊपर जब तक हम नहीं जाएंगे बाय साइड के बारे में नहीं सोचेंगे। तो हम कहां पर, आप ये देखिए 12,947, 12,947 हमको कब मिला? हमको मिला ये ढाई के बाद, ढाई बजे के बाद ही मिला, और उसके बाद हमारा लेवल था 12,988, 12,992 तक जरूर गया। लेकिन क्या ढाई बजे के बाद हम कोई ट्रेड लेते हैं? मैं बार-बार हमेशा लोगों को बोलता हूं कि 2:30 के बाद ट्रेड लेने से बचना है, क्योंकि यहां कुछ नहीं मिला होगा, प्रीमियम मीटिंग के सिवाय किसी के हाथ कुछ शायद ना लगा हो। हाँ, एक बार को 12,868 के नीचे जाते हम तो हम लोग सेल साइड के बारे में जरूर सोचते हैं। मैं 5 मिनट के चार्ट पे चलता हूँ। 12,868 के नीचे गए तो 12,841, 40 का लेवल आ सकता था, 12,844 का। बहुत कुछ ज्यादा वो नहीं दिया, लेकिन आपको 12,868 क्या था, 12,868 बहुत अच्छे सपोर्ट का काम करना चाहिए था और उसने आपका काम किया भी। 12,868 के ऊपर चलेंगे तो 12,947 बहुत अच्छे 80 पॉइंट के करीब आपको, 75-80 पॉइंट के करीब आपको यहां से अपसाइड का रुख देखने को जरूर जरूर मिला है। अब हम ऐसा करते हैं कि बात करते हैं, सबसे पहले डेली चार्ट पे चलते हैं। डेमास पर क्या स्थितियां बनी हुई हैं, क्या वीकनेस अभी भी बनी हुई है या अब ताकत आनी शुरू हो गई है? पहली बात तो ये जान लीजिए कि यहां पर एक कंसोलिडेशन फेज पिछले 3 दिन, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, कंसोलिडेशन चली है जी, कंसोलिडेशन चली है। क्योंकि आपको अगर आप देखोगे ट्यूसडे और वेडनेसडे, मंडे के बाद ट्यूसडे और वेडनेसडे एक रिवर्सल का सिनेरियो बना, लेकिन थर्सडे को बेयरिश एनगल्फ कैंडल बन गई। अब ये जो बेयरिश एनगल्फ कैंडल होती है ये कोई बहुत अच्छा साइन तो नहीं है, और अब जब तक हम इस बेयरिश एनगल्फिंग के ऊपर ना चलना स्टार्ट कर दें तब तक हम सीधा क्लियर अपसाइड के बारे में नहीं सोच रहे हैं। हालांकि अगर आप देखेंगे तो उस बेयरिश एनगल्फिंग के बाद फ्राइडे को हमने क्लोजिंग जो है पिछले दिन के यानी थर्सडे के क्लोज से ऊपर की है, बट हमने लो भी उस दिन काटा है थर्सडे का, ये याद रखिएगा। अब डेमास पर अगर हम देखते हैं तो 9 डेमा के आसपास हमको क्लोजिंग देखने को मिल रही है। लोग बड़े खुश होंगे कि 12,977 का 9 डेमा है और 12,980 पर क्लोजिंग है, तो ये अच्छी चीज है, ठीक है, आप लोगों को अच्छी लग सकती है। लेकिन जब हम डेमास पर देखते हैं तो आप ये देखिएगा कि 9 डेमा जो है 20 डेमा के नीचे है।
नाइन डेमा ने क्रॉसओवर दे रखा है ट्वेंटी डेमा को। नाइन डेमा जब क्रॉसओवर देके ट्वेंटी डेमा के नीचे आ चुका है तो यानी कि वीकनेस परसिस्ट तो कर ही रही है। और अब हमारे लिए इमीडिएट रेजिस्टेंसेस कौन कौन से हैं तो वो सुन लीजिए। Thirteen zero forty, thirteen zero three nine पर आपका ट्वेंटी डेमा है। तेरह हजार चालीस आपके लिए सबसे बड़ा रेजिस्टेंस बना हुआ है। थर्टीन थाउजेंड फोर्टी का रेजिस्टेंस है जी अब हमारे लिए ट्वेंटी डेमा का। चलिए अब जरा एक बार को बात कर लेते हैं कि क्या मार्केट वीक है। बिल्कुल वीक है, ट्वेंटी डेमा के नीचे है, नाइन डेमा ट्वेंटी को भी नीचे के लिए तोड़ चुका है, तो वीकनेस तो बनी हुई है। बात हो गई डेमास पर। अब आगे चलते हैं और देखने की कोशिश करते हैं कि कौन-कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं जो तेजी दिखाने में सक्षम हैं या दिखा रहे हैं। पच्चीस में से सोलह स्टॉक्स एडवांसेस में थे साहब शुक्रवार को, और नौ ही डिक्लाइंस में थे। Persistent Systems, Lupin, Page Ind, Auro Pharma, Coforge, ये तेजी दिखा रहे थे। वहीं क्यूमेंस दिक्कत में है और भयंकर दिक्कत में है, पांच परसेंट तक गिरावट दिखी है इसमें शुक्रवार वाले दिन। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक भी सवा परसेंट पिटा है और पिटा है एयू बैंक लगभग एक परसेंट। आइडिया तो पिट ही रहा है, अब तो भाई नौ रुपए के आसपास आ गया है। कहाँ इसकी बातें कुछ टीवी वाले, कुछ चैनल, टीवी चैनल वाले क्या करते थे, जल्दी ये तीस चालीस पचास तक की भी बातें की जा रही थी। आपके सामने कहां पर है अब आइडिया, वोडाफोन आइडिया नौ रुपए बाईस पैसे। पीआई इंडस्ट्रीज भी पिटा ही है, पीआई इंड भी पिटा ही दिखाई दे रहा था शुक्रवार वाले दिन। अब आपको फोकस रखना है मंडे को क्यूमेंस इंड पे। क्यूमेंस इंड किस तरफ का रुख करता है, क्यूमेंस इंड और परसिस्टेंट सिस्टम, ये दोनों ही टॉप ड्रैगर और टॉप लूजर हैं और अच्छी खासी ड्रैग किया है इसने क्यूमेंस इंड ने। और टॉप इसको जो परसिस्टेंट टॉप गेनर जो है, माफ कीजिए मैंने ड्रैगर बोल दिया परसिस्टेंट को, टॉप गेनर है परसिस्टेंट। परसिस्टेंट अगर यही रुख तेज रखता है, साथ में क्यूमेंस इंड का थोड़ी वीकनेस कम होती है, तो भाई अपसाइड का रुख आ सकने में कोई बड़ी बात नहीं है, सक्षम रहेंगे। अब एक बार को चलते हैं, option chain क्या कहती है। option chain आपको पता है बारह नौ सौ अस्सी के आसपास क्लोजिंग है और option chain हमारी तेरह हजार के आसपास। देखते हैं कि क्या कह रही है option chain. पहले तो आप ये देखिए ट्वेल्व नाइन सेवेंटी फाइव पर अभी भी कॉल राइटर खड़े हैं, ट्वेल्व नाइन फिफ्टी पर भी कॉल राइटर्स अभी भी खड़े हैं। हालांकि बारह नौ सौ पिचहत्तर पे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि पुट राइटिंग स्टार्ट तो हो गई है आनी, लेकिन अभी भी अगर हम वॉल्यूम्स देखें, ओआई देखें, तो बारह नौ सौ पिचहत्तर, ट्वेल्व नाइन सेवेंटी फाइव पर कॉल राइटर्स ने पकड़ बना रखी है।
थर्टीन थाउजेंड की क्या है बानगी, थर्टीन थाउजेंड पर भी कॉल राइटर बैठे हुए हैं, लेकिन शुक्रवार, शुक्रवार शाम होते होते, शुक्रवार क्लोजिंग होते होते थर्टीन थाउजेंड पे पुट राइटर्स ने भी अपनी पकड़ मजबूत करनी शुरू कर दी है। नए put writers five thousand eight hundred twenty four new contracts लिखे गए हैं जी तेरह हजार की पुट पे। और जब तेरह हजार की पुट में यहाँ लिखे जाते हैं तो ये समझ जाइए कि अगर, अगर थर्टीन थाउजेंड के ऊपर हम ओपन हो जाएं, यानी कि गैप अप ओपन हो जाएं, तो यहां से थर्टीन थाउजेंड एक अच्छा सपोर्ट हमारे लिए रह सकता है। याद रखिएगा, हमने जब चार्ट देखा तो thirteen thousand forty, thirteen thousand thirty nine, thirteen thousand forty, तेरह हजार चालीस के करीब हमारे लिए डेमा का रेजिस्टेंस है। तो अगर तेरह हजार के ऊपर हम ओपन हों तो बहुत अच्छी बात है, तेरह हजार का पुट राइटर और ज्यादा ताकतवर हो जाएगा, कॉल राइटर बैक फुट पे आ जाएगा। अब एक और चीज देखिए, थर्टीन थाउजेंड थर्टी नाइन का मैंने बोला आपका रेजिस्टेंस है, सैंतीस रुपए दस पैसे, लगभग उसी thirty seven thirty eight rupees पर ही सेल करके गए हुए हैं जी थर्टीन थाउजेंड के कॉल राइटर। तो उसको भी मालूम है अगर वो डेमा जो है वो थर्टीन थाउजेंड थर्टी नाइन कितना बड़ा रेजिस्टेंस है, अगर उस रेजिस्टेंस को इसने पार कर लिया तो ये बैकफुट पे आ जाएगा। इसका सीधा सीधा यही मतलब है। अगर ये बैकफुट पे आता है तेरह हजार के ऊपर पुट राइटिंग हो जाएगी और यहां से एक short covering, short covering move मिल सकता है दोस्तों। थर्टीन थाउजेंड उस समय बहुत अच्छा बेस बन जाएगा, जो कि हमको थर्टीन थाउजेंड फिफ्टी नहीं, सीधा सीधा तेरह हजार एक सौ की तरफ लेके जा सकता है, थर्टीन थाउजेंड वन हंड्रेड की तरफ लेके जा सकता है। और अगर थर्टीन वन हंड्रेड के ऊपर हम लगभग लगभग अगर पंद्रह मिनट भी टिक गए या थर्टीन थाउजेंड फिफ्टीन तोड़ा, थर्टीन थाउजेंड वन हंड्रेड फिफ्टीन तोड़ा, तो फिर हम उस स्थिति में तेरह हजार एक सौ पचास की ओर भी जा सकते हैं। ऑन द डाउन साइड अगर हम ट्वेल्व नाइन सेवेंटी फाइव के नीचे एक बार को चले गए तो ये समझ जाइएगा ट्वेल्व नाइन सेवेंटी फाइव के नीचे का जाने का मतलब है तेरह हजार पे कॉल राइटर खड़ा हो जाएगा, थर्टीन थाउजेंड पे भरपूर कॉल राइटिंग हो जाएगी उस स्थिति में, और तेरह हजार का कॉल राइटर स्ट्रांग हुआ तो उस स्थिति में हम लोगों को कहीं सपोर्ट अगर देखने को मिलता है तो दैट इज ट्वेल्व नाइन हंड्रेड, बारह नौ सौ पे। बारह नौ सौ पे बहुत शानदार सपोर्ट है, लेकिन अगर बारह नौ सौ का सपोर्ट टूटा तो फिर आपको बारह आठ सौ पचास और बारह आठ सौ तक के भी डाउन साइड के लेवल्स देखने को हो सकते हैं प्राप्त। अब चार्ट पर चलते हैं, पंद्रह मिनट का चार्ट लगाएंगे और लेवल्स लगाने की करेंगे कोशिश। याद रखिएगा कि भाई मंडे को इसकी एक्सपायरी है, शॉर्ट कवरिंग मूव कोई आ जाए या लॉन्ग अनवाइंडिंग हो जाए वो अलग बात है, अदरवाइज, अदरवाइज ये भी हो सकता है कि आपको एक छोटी सी रेंज में रखा जाए। भाई लेवल तो बारह नौ सौ बानवे का ही लगाना पड़ेगा क्योंकि ट्वेल्व नाइन नाइन टू का हाई लगा है आपका फ्राइडे वाले दिन। लेकिन मैंने क्या बताया, बारह नौ सौ बानवे को आप लेवल जरूर लग रहा है, लेकिन इसकी जगह मेरे को अभी भी ये लग रहा है कि 13,039, अभी भी मैं 13,039 के ऊपर ही, 13,038 के ऊपर ही बाय साइड के बारे में सोचूंगा। 13,038 के अगर हम ऊपर चलना स्टार्ट करेंगे तो 13,061 आपका पहला लेवल आएगा। 13,038 के ऊपर 13,061 आने में शायद देर ना लगे, बहुत तेजी से आ सकता है। और अगर वो भी पार किया तो तेरह हजार बयासी, thirteen thousand eighty two, thirteen thousand eighty two भी अगर हमको पार कर गए हम तेरह हजार बयासी, तो हम लोगों को दोस्तों एक बार को तेरह हजार एक सौ तेरह, तेरह एक सौ चौदह का लेवल है, thirteen thousand one hundred thirteen तक आ सकता है। और तेरह एक सौ तेरह अगर पार हो गया ना तो ये समझ जाइएगा कि फिर हम इस लेवल पर तेरह एक सौ पचास के लेवल पर जाते हुए देख पाएंगे NIFTY MIDCAP को मंडे को। अब डाउन साइड की भी बात कर लेते हैं। मैंने आपको बताया बारह नौ सौ अस्सी पर क्लोजिंग है और बारह नौ सौ पचहत्तर पर कौन है, ट्वेल्व नाइन सेवेंटी फाइव पर हमारे बैठे हुए हैं, सपोर्ट बैठा हुआ है ट्वेल्व नाइन सेवेंटी फाइव पर। लेकिन बारह नौ सौ पचहत्तर का कॉल अगर वो कट गया, बारह नौ सौ पचहत्तर के नीचे जाना स्टार्ट कर दिया हमने, लेट्स से अगर ट्वेल्व नाइन सिक्सटी के नीचे जाना स्टार्ट कर दिया, बारह नौ सौ साठ के नीचे जाना स्टार्ट कर दिया, तो यहां से एक सेल साइड का सिग्नल मिल जाएगा। अब कुछ लोग कहेंगे बारह नौ सौ पचास पे क्या कोई बहुत बड़ा सपोर्ट है, दिखाई तो नहीं दे रहा। उसके नीचे अगर कहीं हमको सपोर्ट दिख रहा है तो वो दिख रहा है यहां पर, which is twelve nine thirty, nine thirty one, बारह नौ सौ तीस, बारह नौ सौ इकतीस। और अगर बारह नौ सौ तीस इकतीस का भी लेवल टूटता है तो हम लोग एक बार को इस लेवल तक जा पाएंगे, which is twelve nine hundred to be precise, exactly बारह नौ सौ, बारह नौ सौ टूटा तो उस स्थिति में हम लोग बारह आठ सौ साठ, आठ सौ, आठ सौ साठ के आसपास का लेवल देखने में एक बार को हो जाएंगे सक्षम। ट्वेल्व एट सिक्सटी का भी लेवल आ सकता है उस स्थितियों में। Market is sell on bounce अभी भी, जब तक कि हम 13,039 के ऊपर नहीं जाएंगे। तेरह हजार उनतालीस के ऊपर अगर चले तो भाई वहां से एक तेजी का रुख हो सकता है और बहुत शानदार तेजी का रुख हो सकता है। But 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 again as I tell you, 13,000 पर अभी भी हमारे लिए एक रेजिस्टेंस है छोटा सा, लेकिन अगर गैप अप मिलता है तो 13,038 की वेट करेंगे, उसके ऊपर चलना स्टार्ट करेंगे, सस्टेन करता है तभी बाय साइड के बारे में हम सोचेंगे। कारण आपको बता ही दिया, इंपॉर्टेंट डेमा है, रेजिस्टेंस है 13,039 पर। अब दोस्तों ये देख लीजिए कि क्या करके गए हैं F I Is. F I Is अगर आप देखेंगे ओवरऑल मार्केट में इनका सेल का ही सिग्नल बना हुआ है, लेकिन मिड कैप में थोड़ा सा डिफरेंट है। अगर मैं MIDCAP NIFTY के फ्यूचर्स की बात करूं शुक्रवार को, तो MIDCAP NIFTY के फ्यूचर्स में बाय किए इन्होंने दो हजार चार सौ कॉन्ट्रैक्ट्स और 2544 कॉन्ट्रैक्ट्स इन्होंने किए हैं सेल। न्यूट्रल रखूंगा इस स्टैंड को, मैं न्यूट्रल ही रखूंगा, मैं इसको कोई बेयरिश या बुलिश स्टैंड नहीं रखूंगा क्योंकि डिफरेंस कोई बहुत बड़ा नहीं है एफ आई आई के data. It's a neutral stance, let us see कि क्या होता है। वही बात फिर से 13,039, तेरह हजार चालीस उनतालीस के ऊपर ही हम लोग बाय साइड के बारे में सोचेंगे तो ही बेहतर रहेगा। वहां तक का कोई भी बाउंस शायद एक सेल की अपॉर्चुनिटी हो सकता है। अब दोस्तों याद रखिएगा कि मैंने आपको बताया ही है कि संडे को हो सकता है कई लोग, अ, जब प्रोग्राम हो जाए उसके बाद इस वीडियो को देखें, बट एनीवेज संडे को सुबह 10 बजे हम स्टार्ट कर रहे हैं नया बै-, अ, माफ कीजिएगा, हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, एक वेबिनार। 10 बजे से सेमिनार, वेबिनार स्टार्ट होगा Zoom एप्लीकेशन पर, और इसमें हम लोग बात करने वाले हैं एमास एंड डेमास पर, exponential moving averages, days exponential moving average, इसको ऑप्शंस में कैसे यूज करते हैं, इसको स्टॉक्स में कैसे यूज करते हैं, ये होता क्या है, इसके बेसिस क्या होते हैं, वो सब चीज डिस्कस करने वाला हूं। अगर आप भी उसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो नाइन नाइनटी नाइन, नौ सौ निन्यानवे रुपए देकर फोन पे, पेटीएम, जी पे पर seven eight three four eight seven six seven three six पर पे करके आप दे सकते हैं। नंबर आपको दे रखा है, वीडियो में दिखाई दे ही रहा होगा स्क्रीन पर, पिंड मैसेज ऑफ द वीडियो में और डिस्क्रिप्शन ऑफ द वीडियो में भी ये नंबर दे रखा है। याद रखिएगा जो भी बातचीत इस वीडियो में की गई है सिर्फ और सिर्फ अकेडमिक पर्पसेस से की गई है, इसका बाय सेल की सलाह से कोई लेना देना नहीं है। बाय सेल की सलाह के लिए आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कर सकते हैं बातचीत। उम्मीद करता हूं वीडियो को आप ऑलरेडी लाइक कर चुके होंगे, नहीं किया तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ। एंड माय डियर फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक Jassi Tech चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना तो बनता है ना। शुक्रिया, नमस्कार, धन्यवाद। Good luck for Monday's mid cap Nifty expiry. Bye bye.